दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न। आप सबका स्वागत है hindi ki bindi चैनल पर। हिंदी भाषा, हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य से संबंधित तमाम तरह के तथ्यात्मक टॉपिकों की जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से देते हैं। आइए आज नया टॉपिक कुछ सीखते हैं। विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं विज्ञप्ति को लेकर के। इससे पूर्व हमने पत्र लेखन के अनेक टॉपिकों पर वीडियो बनाई है और हिंदी पत्र लेखन को बहुत सरलीकृत तरीके से समझाने का प्रयास किया है। उसकी परिभाषा से लेकर के, उसके भेद से लेकर के उदाहरण सहित वीडियो बनाई है। तो उसी श्रृंखला में एक वीडियो है विज्ञप्ति को लेकर के। इससे संबंधित प्रश्न भी अकादमिक और प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और विज्ञप्ति कैसे लिखी जाती है ये भी पूछा जाता है। तो आज इस वीडियो में हम विज्ञप्ति क्या है, विज्ञप्ति कैसे लिखी जाती है, कौन-कौन सी बातें मुख्य हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए विज्ञप्ति लिखते समय, और विज्ञप्ति कैसे लिखते हैं, बाकायदे एक विज्ञप्ति को हम लिख करके उदाहरण सहित आपको समझाएंगे। तो आप विज्ञप्ति को समझने के लिए वीडियो को पूरी देखें ताकि आसानी से आप समझ पाएँ और उससे लाभान्वित हो सकें। वीडियो स्टार्ट करने से पूर्व आप सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल hindi ki bindi अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। विज्ञप्ति शब्द से तात्पर्य है सूचित करने की क्रिया। सरकारी या गैर सरकारी प्रतिष्ठान अपने किसी निर्णय, निश्चय, घोषणा, निर्देश, योजना आदि से संबंधित सूचनाओं को संबंधित व्यक्तियों एवं आम जनता तक पहुंचाना चाहते हैं, उसे विज्ञप्ति कहते हैं। यदि विज्ञप्ति की सूचना कार्यालय के कर्मचारियों तक ही पहुंचाना हो तो उसे निश्चित प्रारूप में लिखकर कार्यालय के सूचना पट्ट पर लगवा दिया जाता है। किंतु यदि विज्ञप्ति के व्यापक प्रसार की आवश्यकता हो तो उसे समाचार पत्रों में भी प्रकाशित किया जाता है। जब कोई सरकारी सूचना राजपत्र में प्रकाशित होती है तब तो वह अधिसूचना कहलाती है, एवं जब कोई सूचना सामान्य समाचार पत्रों में प्रकाशित होती है तो वह विज्ञप्ति कहलाती है। सरकारी विभागों, कार्यालयों के द्वारा अपनी योजनाओं का प्रचार प्रसार करने के लिए अथवा आम जनता तक कोई सूचना पहुंचाने के लिए सामान्य समाचार पत्रों के माध्यम से कोई पत्र प्रकाशित किया जाता है तो वह विज्ञप्ति पत्र कहलाता है। यह पत्र कार्यालय के मुख्य अधिकारी की ओर से जारी किया जाता है। यह पत्र अन्य पुरुषवाचक शैली में लिखा जाता है।
इस पत्र में सबसे ऊपर दाहिनी ओर प्रकाशनार्थ, प्रसारणार्थ शब्द लिखा जाता है। विज्ञप्ति पत्र के प्रकाशन के लिए समाचार पत्र कार्यालय को शुल्क भी चुकाना पड़ता है। विज्ञप्ति पत्र के साथ एक आवरण पत्र भी लिखा जाता है, जिसमें उस विज्ञप्ति के प्रकाशन की दिनांक, अखबार की दिनांक, अखबार की पृष्ठ संख्या तथा आकार का उल्लेख भी किया जाता है। जब कोई सरकारी सूचना शुल्क लिए बिना ही अन्य खबरों की तरह अखबार में प्रकाशित कर दी जाती है तो वह प्रेस विज्ञप्ति कहलाती है। विज्ञप्ति को कई बार विज्ञापन या उदाहरण भी कहते हैं, सॉरी विज्ञापन कहते हैं। उदाहरण किस तरह से लिखते हैं विज्ञप्ति। कार्यालय का नाम जहां से लिखी जा रही है, आयुक्त राजस्थान राज्य चुनाव आयोग जयपुर। क्रम संख्या जो पत्र की चल रही है उसके अनुसार। तारीख दिनांक 1 जुलाई 2018। विज्ञप्ति। सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि केंद्रीय चुनाव आयोग ने मतदाता परिचय पत्र की अनिवार्यता, इलेक्ट्रॉनिक मशीनों का प्रयोग, सार्वजनिक स्थानों पर पोस्टर न लगाने, चुनाव प्रचार हेतु ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग न करने, चुनाव व्यय का हिसाब रखने आदि से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सुधार लागू किए हैं। अतः समस्त प्रशासनिक अधिकारियों, कर्मचारियों और नागरिकों से अपेक्षित सहयोग की आशा की जाती है कि वे उक्त सुधारों की सफल क्रियान्विति में सहयोग प्रदान करेंगे ताकि राज्य में निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न हो सकें। हस्ताक्षर, नाम हस्ताक्षरकर्ता का, मुख्य चुनाव आयुक्त, राजस्थान राज्य चुनाव आयोग जयपुर। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो विज्ञप्ति को लेकर के। आशा करते हैं विज्ञप्ति की वीडियो आपकी समझ में आई होगी। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दूसरे सहपाठियों के साथ इसे साझा कीजिए, शेयर कीजिए और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। यदि आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो कमेंट्स के माध्यम से पूछिए, हम नेक्स्ट वीडियो में समाधान करने की कोशिश करेंगे। किसी किसी विशेष टॉपिक की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसका आप हमें बताइए, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। बाकी प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर के सिलसिलेवार तरीके से हम वीडियो बनाते रहते हैं। राजस्थान में राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा कॉलेज व्याख्याता असिस्टेंट प्रोफेसर के पद निकाले गए हैं। अब हम उसके सिलेबस के अनुसार हिंदी सिलेबस की और कुछ दर्शकों का कहना है कि जीके संबंधित वीडियो बनाइए, तो विशेष रूप से हिंदी की ओर समय मिलेगा तो जीके की वीडियो भी हम अब एक अलग से प्लेलिस्ट बना के उस पर डालने वाले हैं, तो उससे भी आप जुड़े रहें ताकि वो लाभान्वित हो सकें। तो आज के लिए इतना ही। यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।